मसूरी में लॉज डलहेडी मसूरी के द्वारा महिला कर्याण परियोजना के फैट फ्रीमेसन हॉल मसैनिक लॉज बस स्टेंड में कारिकरम का हैजिन किया गया जिसका शुबारम कारिकरम के मुख्यात थी उत्तर भारत की रीजनल प्रेंड लॉज के रीजनल प्रेंड संजीब के द्वारा संजीब कंधी के द्वारा किया गया इस मौके पर 60 से अठिक एकल माताओं को गरम सूट और स्वेटर और मोजे वित्रित किये गए वहीं उनके बहतर स्वास्थ और भविश की काम ना की गई इस मौके पर लॉज डलहजी मसूरी के सदस्यों के द्वारा सामज एक हित्मे किया जा रहा है कारियों के बारे में भी बात की गई इस पूरे इंडिया में फैली है वैसे तो वर्ड में फैली है हमारी संस्थया जो है वो मेनली काम करती है अच्छे आदमी को और अच्छा बनाने के लिए अपनी लॉज में जब लोग अच्छे से अच्छे बन जाते हैं मिलके पिर इस किसम के प्रोजेक्ट करते हैं बहुत सारे प्रोजेक्ट नहीं दिल्ली में मैं नॉर्जन इंडिया का हैं लेकिन दिल्ली के अंदर हमारे पास चार बड़े प्रोजेक्ट एगारा स्कूल है जो मिसानिक पास्तिक सोसाइटी है बच्च को होती है इस किसमें करती है लेकिन हमारा में यह होता है ब्रदली लव रिलीफ एंड टूथ है आपस में प्यार से रहना जो हमेरे ब्रदली रहना सब मेंबर हैं फिर जब उसके हर समय सच्चा रहना सच्चा टू प्रोफेशन सच्चा टू समाज के लिए सच्चा रहे हम लोगों और फिर उसके बाद जब यह सब चीज़ें होती है तो हम रिलीफ करते हैं करते हैं इस किसम की चीज़ें करते है और लाज डलोजी हमारा एक योनिट है जो सबसे ज्यादा अच्छा काम करता है बड़ी खुशी है कि मैं आप दली से आया हूं इस प्रोजेक् embedded कर्या है अर में मिलें करें और इस बार सिंगल मदर्स के लिए किया है जो की अकेली रहती है और इसके पहले हम बच्चों के लिए करते थे और अब महिलाओं पर फोकस है तो महिलाओं के लिए हम जो है जो कुछ भी करें वो कम है और आगे भी महिलाओं के लिए कोई नहों कोई कारिग्रम करते रहेंगे में लाटूर गाउं में किया था जी उनका पूरा स्कूल जो है को अडॉप्ट कर लिया था और वहां पे स्कूल यूनिफॉर्म बेंच और स्टेशनरी कई साल तक देते रहें हम लोग और जब उनके हां लोशनी सोलर लेक्षटी आई तो उनके रिजर्ट जो है वो पहले से क अब तो खेर मां बिजली आ गई है जब बिजली नहीं थी तो एक एक लैंप हमने हर गर में दिया उस गाउं में और साथ ही साथ उसके स्कूल को हमने अडॉप्ट कर लिया वहां के बच्चों के लिए स्टेशनरी और किस यूनिफॉर्म कई सालों तर देते रहें